हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम विशाल कुमार है और आप लोगों को स्वागत करते हैं इस success science series YouTube channel में। तो हिंदी MIL आपका 100 मार्क्स का है, तो आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, और क्योंकि पूरा सिलेबस अपलोडेड है, इतने सारे टॉपिक को हम पूरा कवर कर चुके, प्लेलिस्ट से आराम से देख लीजिए या सर्च कर कर के भी देख सकते हैं। तो आज हम जानेंगे राम राज्य के बारे में। तो राम राज्य एकांकी की कथा वस्तु लिखकर उसका विश्लेषण करें, या राम राज्य एकांकी के प्रमुख उद्देश्यों पर प्रकाश डालें, या एकांकी कला के आधार पर राम राज्य की समीक्षा करें। तो ये तो है, लेकिन इसको कैसे पूछा जाता है तो देख लेते हैं राम राज्य से रिलेटेड। जैसे 2021 के क्वेश्चन में राम राज्य के बारे में लिखा हुआ देख सकते हैं कि राम राज्य एकांकी के संदेश पर प्रकाश डालिए, तो आप समझ जाएंगे, तो आप आंसर इसका दे सकते थे। उसके बाद देखते हैं ऑर्डर में किस तरीके से पूछा हुआ है कि राम राज्य एकांकी के उद्देश्य पर प्रकाश डालिए, ऊपर था संदेश, इधर है उद्देश्य। फिर देख लेते हैं राम राज्य के बारे में कैसे है कि राम राज्य एकांकी का प्रासंगिकता पर विचार कीजिए। तो यानी कि हर साल राम राज्य वाला आता है ये क्वेश्चन। फिर यहाँ पर है कि राम राज्य एकांकी के कथासार प्रस्तुत कीजिए या राम राज्य के कथा को स्पष्ट कीजिए, मतलब हर साल राम राज्य से क्वेश्चन आना है तो आना है। तो वही देखेंगे आज राम राज्य के बारे में यहाँ पर देखेंगे। तो राम राज्य एक तरीके का क्या है, यह एक एकांकी है। तो नाम से पता चल रहा है राम राज्य यानी कि राम की धरती है, तो उस पर क्या क्या हो रहा है घटना, उसी सब के बारे में बताया हुआ है इस राम राज्य एकांकी में। तो वही ध्यान से समझते हैं कि राम राज्य कलम के जादूगर, समाजवादी क्रांति के अग्रदूत। जो समाजवादी क्रांति होते रहता, समाज में क्रांति होते रहता, उसके सबसे अग्रदूत कलम के जादूगर, समाजशास्त्री एवं सोशल इंजीनियर राम वृक्ष बेनीपुरी का एक सफल एकांकी है राम राज्य। इस सामाजिक एकांकी में एकांकीकार ने राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के उस काल्पनिक राम राज्य की कल्पना की है जहां नागरिकों में समता, मतलब सभी लोग समता रखे, भेदभाव नहीं हो, बंधुत्व हो, सभी में दोस्ती की भाईचारा हो, एकता हो, जीवन के हर क्षेत्र में जहां अभ्युदय हो ऐसा स्थिति में रहे, वर्ग, जाति, धर्म और विश्वासगत संकीर्णता नहीं, किसी तरह की विषमता की पीड़ा न हो। इस काल्पनिक राज्य में लोगों का सत्य और अहिंसा में अटूट विश्वास होगा। तो ऐसे ही ये महात्मा गांधी जी की धरती या राम राज्य के बारे में लिखी हुई। इस एकांकी में गांधीवादी दर्शन के बहुपक्षीय चिंतन का प्रसार किया, यानी कि गांधी जी का क्या क्या विचार था, तो राम राज्य एकांकी में उन्हीं के विचार को बताया हुआ है।
गांधी जी एक राजनैतिक नेता होने के साथ साथ समाज सुधारक, अर्थशास्त्री, शिक्षाविद यानी कि समाज सुधारने वाले भी थे गांधी जी। अर्थशास्त्र यानी कि अर्थशास्त्र को भी अच्छे से जानते थे। शिक्षाविद यानी कि वे एक तरीके से बहुत शिक्षाविद भी थे, धर्म उपदेशक भी थे, धर्म को उपदेश करने वाला था। उसके बाद एक आध्यात्मिक दार्शनिक भी थे, यानी कि भक्ति भावना में भी लीन थे। ऐसे गांधी जी थे। हम सामाजिक संरचना और प्रशासकीय संगठन के संदर्भ में उनका अपना एक दृष्टिकोण था। उनकी विचारधारा में साधना एवं त्याग तथा अन्य सद्गुणों की प्रधानता थी। राम राज्य एकांकी का कथानक प्रकारांतर से गांधीवादी दर्शनों की एक काल्पनिक व्याख्या प्रस्तुत करता है। पूरे नाटक का निर्माण एक विदेश यात्री को राज्य के दर्शन कराने के साथ साथ कथोपकथन के क्रम में किया गया है। यानी कि इस नाटक में देखेंगे जब निर्माण हुआ तो एक विदेश यात्री को राज्य के दर्शन कराते मतलब करा रहे थे, उसी के समय इस राज्य या इस देश के बारे में बोलते गए और वे अपना कथन भी लिखते चले गए। तो कथानक का प्रारंभ दो विदेशी यात्रियों के भारत आगमन से होता है। जब दो विदेश यात्री भारत आते हैं तब वहाँ से शुरू होता है यह कथानक यानी कि एकांकी। हवाई जहाज से उतरते ही भारत का स्वागत अधिकारी उन दोनों को स्वागत करता है और यात्रा के उद्देश्य जानना चाहता है। पुरुष के साथ एक महिला यात्री भी है। उन लोगों का उद्देश्य भारतीय सामाजिक पद्धति का अध्ययन करना है। जो दो आए हैं, एक पुरुष के साथ एक महिला यात्री भी है। उन लोगों का उद्देश्य यह है कि भारतीय सामाजिक पद्धति का अध्ययन करना, मतलब भारतीय समाज में कैसी कैसी पद्धति है वे सबको स्टडी करना उनका उद्देश्य था। स्वागत अधिकारी कहता है कि हमने अपने देश में बापू के आदर्शों के अनुसार राम राज्य की कल्पना कर ली है। जो महात्मा गांधी जी है उनके आदेश के अनुसार हमने राम राज्य की कल्पना कर ली है। परिचालक से स्वागत अधिकारी कहता है कि इन दोनों अतिथियों को वह जवाहर अतिथिशाला में ले जाए जहां उन्हें सारी सुख सुविधाएं मुफ्त में मिलेगी, क्योंकि अतिथि यहाँ देवतुल्य समझे जाते हैं, देव के बराबर होते हैं, इसलिए वहाँ पर सारी सुविधाएं मुफ्त मिलती है। स्वागत अधिकारी और विदेशी पुरुष में अस्त्र शस्त्र एवं सेना के संबंध में भी बातें होती है। जब वे जाते हैं खाना खाने तो वहीं पर बातचीत होता है, तो वहाँ पर अस्त्र शस्त्र के बारे में एवं सेना के संबंध में भी बातें होती है। स्वागत अधिकारी कहता है, प्रहार हमारे देश में बापू के राम राज्य में कोई किसी का प्रहार नहीं करता, कोई किसी पर प्रहार नहीं करता। हम अब पूर्ण सभ्य चले हैं। आदमी जितना बर्बर और असभ्य रहता है उतना क्रूर और हिंसक होता है। तो ये बात बोले हैं वे स्वागत अधिकारी बोले हैं कि प्रहार हमारे देश में बापू के राम राज्य में कोई किसी पर प्रहार नहीं करता। हम अब पूर्ण सभ्य हो चले। आदमी जितना बर्बर और असभ्य रहता है उतना क्रूर और हिंसक होता है। सेना के संबंध में भी इस तरह का कथन है, नहीं, हमारे देश में सेना नाम की कोई चीज़ नहीं है। जब हम स्वतंत्र हुए थे कुछ दिनों तक हमने सेना रखी, हम लड़ाइयों में भी शामिल हुए, धीरे धीरे उसकी व्यर्थता सिद्ध हो गई। तो इतनी सुंदरता बातें बता रहे थे गांधी युग में। इस एकांकी में बेनीपुरी जी ने कर्म योगी गांधी की अहिंसा प्रियता की चर्चा की है। यह अहिंसा संसार भर को भारत की देन है। गांधी दर्शन के अनुसार यह अहिंसा भय से नहीं प्रेम से जन्म लेती है। गांधी की अहिंसक नीति हमारे धार्मिक ग्रंथों की देन है। स्मृतियों एवं महाभारत में भी अहिंसक व्यवहार को श्रेष्ठ माना गया है। भीष्म ने युधिष्ठिर से कहा था। तो यहाँ पर एकांकी में कर्मयोगी गांधी की अहिंसा प्रियता की चर्चा की है। इसमें यह बात बोले हैं कि अहिंसा भय से नहीं प्रेम से जन्म लेती है और गांधी की अहिंसक नीति हमारे धार्मिक ग्रंथों की देन है। जो गांधी जी की अहिंसा वाला नीति है वे कहीं ना कहीं धार्मिक ग्रंथ से ही उन्होंने सीखी है। स्मृतियों एवं महाभारत में भी अहिंसक व्यवहार को श्रेष्ठ माना गया है। भीष्म ने युधिष्ठिर से कहा था, अहिंसा परमो धर्मः, अहिंसा परमं तपः, अहिंसा परम सत्य ततो धर्म प्रवर्तते। तो इसी भाव की अभिव्यक्ति गांधी जी ने हरिजन में करते हुए कहा था कि सत्य की तरह अहिंसा भी सर्वशक्तिमान है। तो वही लिखा हुआ कि अहिंसा परमो धर्म, यानी कि सत्य की तरह अहिंसा भी सर्वशक्तिमान है और असीम है। अहिंसा परम तपः और ईश्वर के समानार्थक है। अहिंसा सर्वव्यापक सर्वकालीन नियम है। इस एकांकी में स्वागत अधिकारी ने गांधी जी की अहिंसक नीतियों को श्रेष्ठ माना है। इसके समक्ष पाशविकता ठहर नहीं पाती। गांधी जी की इस अहिंसा चेतना का संपोषण इस एकांकी में किया गया है, किंतु बापू की अहिंसा के सामने उनकी कोई शक्ति काम आई और उस समय तक हिंसा अहिंसा पर हमें ऐसी आस्था भी नहीं थी। बस देश में सिर्फ एक मुट्ठी लोग अहिंसक थे, मतलब कम ही लोग थे। उन्हीं को लेकर बापू ने उस समय संसार के सबसे शक्तिशाली राष्ट्र को भगा दिया। आज तो हमारा बच्चा बच्चा अहिंसा का मर्म समझ चुका है, यानी कि महत्व जान चुका है। जब गांधी जी के युग में शुरू किए थे उस समय मुट्ठी भर यानी कि बहुत कम लोग ही अहिंसा के पुजारी थे और अभी के समय में बच्चा बच्चा भी अहिंसा के बारे में अच्छे से जान चुके हैं। इस एकांकी के दूसरे खंड में अतिथिशाला के प्रबंधक के माध्यम से राम राज्य की कल्पना पर एकांकीकार ने प्रकाश डाला है तथा आतिथ्य धर्म की श्रेष्ठता को बताया है। मतलब जो अतिथि किस तरीके से धर्म की श्रेष्ठता, धर्म के बारे में बताया गया है। भारत की सांस्कृतिक परंपरा अत्यंत ही गरिमामयी रही है। लौकिक भोग प्रधान जीवन दर्शन की जड़ें यहाँ कभी भी, मतलब कभी भी नहीं पाई, कभी भी जम नहीं पाई। मतलब लौकिक भोग प्रधान जीवन दर्शन की जड़ें यहाँ कभी भी जम नहीं पाई। बापू के राम राज्य में सबको समान रूप से भोजन एवं आवास पाने का अधिकार प्राप्त है। बापू के राम राज्य में पुरुषों के हिस्से उद्योग धंधे और खेती बाड़ी, स्त्रियों के जिसमें पारिवारिक जीवन और भावी नागरिकों की शिक्षा दीक्षा की दायित्व रहता है। तो ये सब हमारे देश में है। बापू की औद्योगिक नीतियों की चर्चा भी इस एकांकी में की गई है। किस तरीके से औद्योगिक अलग अलग तरीके के फैक्ट्री कारखाने से रिलेटेड बातें भी इस एकांकी में किया गया हुआ है। बापू उद्योग शक्ति को संहारक मानते थे। संहारक मतलब जो हम लोग को संहार कर सकते, ज़िंदगी खराब कर सकते थे, उद्योग को वो बात गांधी जी मानते थे। उनका कहना था कि कारखाना कुछ सौ लोगों को जीविका देता है। तेल की मिल खड़ी करके रोज सैकड़ों मन तेल आप निकाल सकते हैं, पर हजारों तेल वालों के बेकार करके, यानी कि हजारों तेल वाला वह बेरोजगार रहेगा और आप कारखाने खोलकर 100 लोग से तेल निकालेंगे तो ऐसे कितना लोग बेरोजगार रहेंगे। इस शक्ति को मैं संहारक शक्ति कहता हूँ, यानी कि गांधी जी के युग में वो कहीं ना कहीं सही बातें थी। अभी के समय में जल्दीबाजी है तो ये सब तो चल ही रहा है। रचनात्मक शक्ति तो करोड़ों हाथों से की जाने वाली श्रम की शक्ति है। सर्वोदय सर्व कल्याण इसी रचनात्मक शक्ति से हो सकता है। यंत्रों की शक्ति से ढेरों माल तैयार किया जाए और कल कारखाने सरकारी अधिकार में हो तब भी उसमें कुछ हासिल होने को नहीं। तो ये गांधी जी का कथन था। इस एकांकी में लेखक ने ऐसे ही कारखानों कारखाने की चर्चा की है जो कई दृष्टियों से अलौकिक है, जो पाठशाला, उद्योगशाला, प्रयोगशाला तीनों एक ही साथ है। मतलब उन्होंने इस एकांकी में लेखक ने कारखाने के भी बात बोले हैं कि जो कई दृष्टियों से अलौकिक है, जो जैसे पाठशाला, उद्योगशाला और प्रयोगशाला तीनों एक ही साथ है। यह एक मौलिक शिक्षा पद्धति है। गांधी जी ने शिक्षा के संदर्भ में कहा था, सच्ची शिक्षा वही होती है जो आध्यात्मिक, बौद्धिक तथा आर्थिक तीनों शक्तियों का एक साथ विकास करे। तो सही बात भी बोले थे गांधी जी ने शिक्षा के बारे में ये बात बोले कि सच्ची शिक्षा वह होती है जो आध्यात्मिक, बौद्धिक और आर्थिक, यानी कि जो अध्यात्म से भी हमें जोड़े, यानी कि भक्ति मार्ग से भी जोड़े, और बौद्धिक यानी कि हमारा जो मेंटली डेवलपमेंट भी हो, और साथ में आर्थिक यानी कि पैसे कमाने की कभी मुसीबत नहीं हो। तो ये तीनों शक्तियों का एक साथ विकास करना है। गांधी की जी अक्षर ज्ञान को शिक्षा नहीं मानते थे। वे बच्चों की शिक्षा का प्रारंभ दस्तकारी की तालीम से करना चाहते थे। राम राज्य एकांकी में इसी व्यवहारिक शिक्षा पर बेनीपुरी ने प्रकाश डाला है। तो इसी बात को राम राज्य एकांकी में वो बात बोले हैं। बापू के राम राज्य में कोई हरिजन नहीं, सभी एक साथ रहते हैं। समाज में किसी तरह का वर्णवाद यानी कि रंग के आधार पर कोई भेदभाव नहीं किया जाता, नहीं वर्गवाद यानी कि नहीं कोई जाति के आधार पर भेदभाव किया जाता है, न कोई धनी और न गरीब, न कोई कुलीन न कोई अंत्यज। भारत के प्राचीन आदर्शों का नया संस्करण है राम राज्य। यानी कि राम राज्य ऐसा राज्य है जहाँ पर ये सब का भेदभाव नहीं किया जाता है। गांव के सभी घर ही नहीं, सबों का हृदय भी एक ही समान है। दोनों विदेशी बापू के राम राज्य के दर्शन करके धन्य हो उठते हैं। पथ प्रदर्शक से उसकी बातें शासन पद्धति पर भी होती है। पथ प्रदर्शक राम राज्य की शासन पद्धति के संदर्भ में स्पष्ट करता है कि इस राम राज्य में शासन का दबाव नहीं है। यहाँ मतलब जनता के द्वारा चुना जाता है और वही शासन करते, तो यहाँ कोई दबाव नहीं है। यहाँ सेना नहीं, सेनापति भी नहीं है। राष्ट्रपति की जगह राष्ट्र सेवक है जो एक किसान का बेटा है। यहाँ चुनाव में कोई उम्मीदवार नहीं होता। इस राम राज्य में कोई धार्मिक भेदभाव नहीं होता। हाँ, विश्वासों एवं विचारों की भिन्नता है, लेकिन सबों का हृदय एक है। ये सब जो घूमने आए थे विदेश से, वे बता रहे हैं, मतलब बेनीपुरी जी बता रहे हैं वो दोनों की बात, भारत की बारे में। अलग अलग चेहरे रख कर भी हम सभी मानव है, एक कुटुंबी है। विदेशी स्वीकार करता है कि बापू का राम राज्य अनुकरणीय है, मतलब ऐसा कोई जगह पर नहीं है। विदेशी स्त्री भी स्वीकार करती है कि बापू का पथ ही विश्व कल्याण का पथ है, मतलब पूरे दुनिया को कल्याण कर सकता है वे पथ, हमें उसी ओर बढ़ना चाहिए। तो ये सब बोलते हैं वे सब। उसके बाद है कि इस तरह हम देखते हैं कि एकांकीकार ने इस एकांकी में प्रकारांतर से गांधीवादी दर्शन की ही व्याख्या की है। इस दर्शन में उपवास, आस्वाद, अपरिग्रह, सांप्रदायिक एकता, अस्पृश्यता निवारण, नैतिकता आदि पर बल दिया गया है। इस एकांकी के जो भी पात्र है इन्हीं तत्वों के व्याख्यान विदेशी स्त्री पुरुष से करते हैं। पूरे एकांकी जो देखते हैं, पूरे एकांकी का कथा जो कथोपकथन गांधीवाद का प्रचार प्रसार एवं उसकी व्याख्या करता है। इस एकांकी के कथोपकथन कथा वस्तु के विकास में सहायक है। विदेशी स्त्री पुरुष और स्वागत अधिकारी, पथ प्रदर्शक, शिक्षक, बच्चा एवं राष्ट्र सेवक में जो बातें होती है वे सारगर्भित एवं व्यवहारिक है। एकांकी की संवाद योजना संक्षिप्त है, सप्रयोजन एवं सरल है। देश काल चित्रण की दृष्टि से इसमें राम राज्य की कल्पना की गई है, जो सांप्रतिक राजनीतिक, सामाजिक, धार्मिक और सांस्कृतिक यथार्थ का सही चित्रण नहीं करती है। इस एकांकी का उद्देश्य काफ़ी स्पष्ट है, जो एक ही है, वह है गांधीवादी दर्शन का दिग्दर्शन कराना। तो बहुत ही सुंदर तरीके से राम राज्य के बारे में ये बात देखे हैं, जो यहाँ पर था कि एकांकी की कथा वस्तु लिखकर उसका विश्लेषण करना था। तो परीक्षा में आया तो लिख सकते हैं। इसी तरीका से आप पूरा पढ़ने के लिए ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। प्लेलिस्ट में पूरा वीडियो अपलोडेड है। तो thank you so much for watching.